Hey guys welcome back to my channel कैसे हो आप सब? राधे राधे। और आज है एकादशी तो first of all very happy Ekadashi to all of you और उम्मीद करती हूँ आपका एकादशी का फास्ट बहुत अच्छा जा रहा होगा। वैसे जब तक वीडियो आएगी तब तक एकादशी पारण हो चुका होगा, द्वादशी आ चुकी होगी बट स्टिल का ये जो व्लॉग है वो 900 स्पेशल है। जैसा कि मैंने आपको बताया था 900 व्लॉग डिले क्यों हुआ है। हमने इंट्रो तो शूट करके रखा हुआ था बट वो टॉपिक अलग था। तो अब टॉपिक हमने जो है चेंज कर दिया है। ड्रेस हॉल बनाने वाली थी, पर तब मैंने सोचा आज एकादशी है तो फिर हम 900 व्लॉग एकादशी के साथ ही प्रारंभ करें। और आज प्रियाजू का श्रृंगार देख लो, बहुत ही नॉर्मल श्रृंगार है, क्योंकि आजकल हमारी तबीयत ठीक नहीं चल रही है थोड़ा सा। इसीलिए ज़्यादा श्रृंगार नहीं कराया आज। नॉर्मल चोकर वाला सेट पहना है प्रियाजू ने अपना, हाथ में चूड़ियाँ, दुपट्टा। गोविंद ने पहना है स्किन कलर का ड्रेस, जिसके बॉर्डर बहुत ही प्यारे हैं। अपनी बहुत बड़ी वाली बांसुरी, सिल्वर ज्वेलरी, हाथों में गजरा स्टाइल जो मैंने आपको ज्वेलरी वाले उसमें भी दिखाया था, वो वाले कड़े और एक प्यारा सा मुकुट। और प्रियाजू लोगों के पीछे लगाए हैं हमने इमोजी वाले कुशन। और अभी तो जो पीछे का बैकग्राउंड था वो ढक गया है क्योंकि हमने पर्दे लगा दिए हैं। और सोचो हमने एकादशी पे कान्हा जी को क्या भोग लगाया। आज के दिन हमने इन्हें भोग लगाया साबुत दाने का। हाँ जी, क्योंकि अन्न का भोग हम आज के दिन नहीं लगा। हमारे छोटे वाला लालाओं से भी मिल लो। ये देखो, गिरधारी बाबू। इनको भी हमने साबुत दाने का भोग लगाया है और वो देखो शालिग्राम जी और ये केशव बाबू से मिलो आप। इन्होंने पकड़ा है एक फूल और ये फूल हैंडमेड है मतलब पेपर से बनाया है और ये दिव्यांशी ने बनाया है पेपर से खास इनके लिए। तो इसीलिए आज इन्हें ये बहुत पसंद आ गया तो ये पकड़ के बैठ गए हैं। सेटअप सेम है, उतना चेंजेस नहीं है। ये देखो गोपू और श्याम का दोस्त। इन वाले बाबू से तो आप मिले ही नहीं। हम सबके प्यारे माधव बाबू, जो कि अपने दोस्तों से काफ़ी दिनों से मिलने आए हुए हैं। हमारी लाडो, केशव बाबू, उनकी लाडो, गोपाल और वृंदा, गोपू गोपू के दोस्त कन्हैया, श्याम, मुरली, हरी।
ये ठाकुर, ये हमारे ठाकुर महाराज हैं। शालिग्राम जी। आज का ना हम व्लॉग ही मैं शुरू कर रही हूँ शाम की पूजा से। जैसे कि मैंने बताया तबीयत ही ठीक नहीं थी आज, इसीलिए शाम से ही शुरू हो रहा है आज ब्लॉग और अभी मैं रात को एंड कर दूँगी। अभी जो मेरी पूजा है वो हो गई है डन और अभी हम पढ़ेंगे एकादशी महात्म। अभी हम पढ़ने वाले हैं एकादशी महात्म। ये ना पढ़ना बहुत ज़रूरी है और इसमें आपको साल की जो ट्वेंटी फोर एकादशी आती हैं, सबके नाम दिए हुए हैं। एकादशी महात्म शुरू करने से पहले जब आपको पढ़ना पड़ता है, मंत्र वो भी दिए गए हैं। ये देखो, उत्पन्ना एकादशी, सफला, विजया, पाप मोचनी, बरुथनी, अपरा, योगिनी, कामदा, अजा, इंदिरा, रमा, परमा, उसके बाद मोक्षदा, पुत्रदा, जया, आमल, कामदा, मोहिनी, निर्जला, पद्मा, पुत्रदा, वामन, पापांकुशा, प्रबोधिनी, पद्मिनी। अभी हम जो एकादशी कर रहे हैं वो पद्मा है। पद्मा एकादशी पद्मा एकादशी आई थिंक दो बार आती है। यस नहीं। परमा यहाँ पर है, यहाँ पर पद्मा। ये अलग अलग है। तो आज जो हमने एकादशी खोलनी है, वो है पद्मा। तो जल्दी से हम पढ़ते हैं हमारी पद्मा एकादशी की व्रत कथा। और यहाँ पर अभी टाइम लैप्स हो रखा है और मैं एकादशी की व्रत कथा पढ़ रही हूँ। अभी तक अगर आपको व्लॉग अच्छा लग रहा है तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, Kanha vlogs at the rate Kanha vlogs two zero one one और हमारे चैनल को लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन दबा लो ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें। तो हमने ख़त्म कर दी है एकादशी महात्म की कथा। और अभी हम जाते हैं गोविंद के पास और राधा कृपा कटाक्ष का श्रवण आ गया हमारे पास श्री राधा कृपा कटाक्ष स्रोत। अभी हम इन्हें पढ़ेंगे। तो ख़त्म कर लिया है अभी हमने श्री राधा कृपा कटाक्ष स्रोत।
2,000 Later.
और मैं बताना चाहती हूँ कि अगर आपने अभी तक हमारी वीडियो नहीं देखी है 800 स्पेशल, अगर आप जानना चाहते हैं कि हम गोविंद को कौन सी ज्वेलरी पहनाते हैं और अगर आपको जानना है कि वो ज्वेलरी कहाँ कहाँ से हम लाए और वो कैसी है, उसका जो मटेरियल है वो कैसा है, तो अभी हमारा 800 स्पेशल जो व्लॉग है वो देख लो। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूँगी और मैंने अपनी कम्युनिटी पर भी लिंक डाली है, इसलिए आप जल्दी जाके चेकआउट कर लो। और मैं यहाँ पर स्क्रीन पे भी उसका जो बैनर है, थंबनेल है जो, वो मैं शो कर दूँगी, तो आप अभी देख सकते हो, चेकआउट कर सकते हो। रात्रि prasadam तैयार हो गया है, उसमें है पनीर, ये रोस्टेड पनीर है, और मूंगफली की चटनी के साथ आलू और साबूदाने की खिचड़ी, और थोड़ा सा जल पिला देंगे हम। और prasadam की वीडियो को हम पूरा शॉर्ट अलग से डाल देंगे prasadam का। तो तब तक के लिए थैंक यू, व्लॉग देखने के लिए थैंक यू। ये एक मिनी व्लॉग था, इसलिए ज़्यादा बड़ा नहीं है क्योंकि हमने शाम से ही शूट करना शुरू किया था और कान्हा जी का रूटीन तो डेली का सेम ही होता है, इसलिए आप लोगों ने देखा भी हुआ है। थैंक यू हमारा व्लॉग देखने के लिए और बने रहिए हमारे साथ। और वन के पे आएगा हमारा वेरी स्पेशल व्लॉग, तो देखना मत भूलना, और हमारा 800 वाला व्लॉग चेकआउट करना भी मत भूलना। Thank you and have a nice day. Radhe Shyam, bye bye.